हाय गाइस, मैं हूं मिशा, आप देख रहे हैं Gardening Zone. आज हम लगा रहे हैं mango यानी आम का पौधा। आम के पौधे को लगाने के लिए कौन सी सॉइल डाली जाती है, कौन सा मौसम बेस्ट है, ये सब शेयर करूंगी आज की वीडियो में। आम को उगाने के लिए मैंने एक आम का सीड लिया है। इसके कवर को हम कटिंग करके इसमें से सीड को बाहर निकाल लेंगे। अब हम इस तरह का एक टॉवल लेंगे, इसमें mango का सीड रखेंगे। अब सीड पर पानी का स्प्रे करेंगे। टॉवल को दोनों साइड से फोल्ड कर देंगे। बाकी साइड्स पर भी इसी तरह से पानी का स्प्रे करेंगे और फोल्ड कर देंगे। अच्छी तरह से टॉवल को गीला कर लेना है। अब एक इस तरह का शॉपिंग बैग लेंगे। अब सीड को शॉपिंग बैग में डाल देंगे, ऊपर से एक नोट लगा देंगे। एक हफ्ते के लिए हम इसको रख देंगे। तो फ्रेंड्स, एक हफ्ता हो चुका है। अब हम अपने टॉवल को ओपन कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, हमारे सीड की जर्मिनेशन स्टार्ट हो चुकी है। अब हमारा सीड तैयार हो गया है। अब हम इसे एक पॉट में लगा देंगे। सॉइल मिक्स बनाने के लिए मैंने इस तरह का एक पॉट लिया है। मिट्टी को नापने के लिए मैंने इस तरह का एक डिस्पोजेबल कप लिया है। अब हम तीन कप भर कर गार्डन सॉइल डालेंगे यानी मिट्टी, हाफ कप काउ डंग यानी गोबर की खाद डालेंगे। आप इसकी जगह पर लीफ सॉइल भी इस्तेमाल कर सकते हैं। हाफ कप रिवर सैंड यानी रेत डालेंगे। अब इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मिक्सचर मिक्स हो जाने पर मैंने इस तरह का एक प्लास्टिक का पॉट लिया है जिसमें इस तरह के कुछ होल्स हैं। अब इसमें कुछ पत्थर डालेंगे। पत्थरों को आपने इन होल्स पे रखना है ताकि हमारी सॉइल मिक्स बाहर ना निकले। अब हम अपने सॉइल मिक्स को पॉट में भर देंगे। पॉट को आधा इंच या हाफ इंच ऊपर से खाली रखना है। अब हम अपने सीड को पॉट के ऊपर रखेंगे और बाकी की सॉइल मिक्स ऊपर डाल देंगे। इसकी आपने एक लेयर बना लेनी है। अब हम पानी से स्प्रे कर देंगे ताकि नमी बरकरार रह सके। दस दिन के लिए पॉट को रख देंगे। तो फ्रेंड्स, दस दिन हो चुके हैं, हमारा mango का पौधा निकल आया है।
आम के पौधे को आपने किसी शेडी एरिया में रखना है जहां एक टाइम की धूप लग सके।
आम के पौधे को लगाने के लिए बेस्ट मौसम फरवरी से मार्च तक का है, जो बहुत ही आसानी से आप भी अपने घर पर लगा सकते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के नोटिफिकेशन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।